नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम डिस्कस करने वाले हैं इकोनॉमी के weekly currentaffairs को। देखिए, पिछले एक वीक में जो भी आपकी इकोनॉमी से रिलेटेड मेजर घटनाएं हुई हैं, हम उन सभी को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि हम टाइमली अपने current affairs को रिवाइज कर सकें। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आए। आइए शुरुआत करते हैं पहले टॉपिक से।
इस आर्टिकल में आपसे ई कॉमर्स पॉलिसी के बारे में बात की गई है, जहां पर यह कहा गया है कि भारत को अगर अपना एक्सपोर्ट बढ़ाना है तो उसे फोकस करना चाहिए अपनी ई कॉमर्स पॉलिसी के ऊपर। देखिए, भारत में दो तरह की आपकी ई कॉमर्स चैनल होते हैं, जैसे एक होता है मार्केट मॉडल, एक होता है इन्वेंट्री मॉडल। मार्केट मॉडल में हमने 100% एफ डी आई दे रखी है। अब मार्केट मॉडल क्या होता है, जैसे मान लीजिए एक दुकान है जिसका नाम है ए बी सी, इससे मैंने एक टी शर्ट मंगाई है, यानी मैं विवेक। यहाँ पर अमेजॉन का काम क्या होगा कि भाई इस टी शर्ट को मेरे तक पहुंचाना है, इस दुकानदार से ये लेगा और यहाँ पर ये टी शर्ट मेरे को डिलीवर कर देगा। तो ये आपका मॉडल होता है मार्केट मॉडल। इन्वेंट्री मॉडल क्या होता है कि यहाँ पर अमेजॉन अपने पास कुछ स्टॉक रखेगा और इन स्टॉक्स को मेरे को बेचेगा, मतलब इन the sense कि ये टी शर्ट अमेजॉन ने अपने गोदाम में रखी होगी और वहां से मेरे पास भेज रहा होगा। तो that is inventory model. अब भारत में जो एफ डी आई है मार्केट मॉडल में 100% है, वेयर एज इन्वेंट्री मॉडल में आपकी जो एफ डी आई है वो 0% है, मतलब वो अलाउ नहीं की गई है। अब यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर के भी कुछ पॉइंट्स को आपको याद रखना है जो रिसेंट टाइम में चेंज किए गए हैं। जैसे फ्लैश सेल्स होती हैं, एकदम से आपने किसी प्रोडक्ट के ऊपर बहुत बड़ी डील दे दी हो या डीप डिस्काउंट जिसे बोला जाता है, ये सभी चीज़ें भारत के अंदर अलाउड नहीं है, क्योंकि इससे जो छोटे-मोटे दुकानदार हैं उनको बहुत नुकसान पहुंचता है और इवन ये कंपटीशन के अगेंस्ट भी जाता है इकॉनमी के अंदर, जिससे बाकी प्रोडक्ट बेचने वालों को भी नुकसान होता है। इसके अलावा मान लीजिए अमेजॉन है, इसकी खुद की कोई कंपनी है, यानी कोई ऐसी कंपनी जिसमें इसने स्टॉक ले रखा है, तो ये अपने प्रोडक्ट्स को सबसे ज़्यादा प्रमोट करने की कोशिश ना करे, इसके ऊपर भी कहीं ना कहीं रोक लगाई गई है। और एक्सक्लूसिव डील, जैसे मान लीजिए अब आईफोन लॉन्च होते ही अमेजॉन ने कहा कि सिर्फ ये एक्सक्लूसिवली मेरे ही साइट पे मिलेगा, तो इस तरह की डील भी अलाउड नहीं है। तो यहाँ पर भारत को इस तरह की पॉलिसीज़ के ऊपर विचार करना चाहिए कि किस तरह से इन्हें स्ट्रीमलाइन करके हम अपने एक्सपोर्ट को प्रमोट कर सकें और भारत के अंदर एफडीआई के चैनल्स को और ज़्यादा ब्रॉड कर सकें। इन त-, इस तरह की चीज़ें हमारे यहाँ पर अलाउ करेंगे तो और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आएगी और जिससे भारत के अंदर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को भी बूस्ट मिलेगा, क्योंकि प्रोडक्ट जितना ज़्यादा बिकेगा उतनी ज़्यादा ही आपकी इंडस्ट्री भी ग्रो करती है। अभी रिसेंटली एक आर्टिकल पब्लिश हुआ जिसमें ये बताया गया कि भारत के जो पल्सेस का इंपोर्ट है पहले की तुलना में कम हो चुका है, ऑल्दो वेजिटेबल ऑयल का इंपोर्ट पहले से बढ़ चुका है। इसके अलावा चना, उड़द और मूंग का जो आपका इंपोर्ट है वो काफ़ी कम हुआ है। ऑल्दो कुछ दाल हैं जैसे मसूर की दाल, अरहर की दाल और मटर, इनका जो प्रोडक्शन लेवल है भारत में कम रहा है, जिसकी वजह से इनको इंपोर्ट करने की ज़रूरत पड़ी है।
तो ऑलमोस्ट हम 90 परसेंट तक सेल्फ सफिशिएंट हो चुके हैं दाल और चना की प्रोडक्शन में। ये काफ़ी अच्छी खबर है because दाल और चने में आपको अक्सर इन्फ्लेशन देखने को मिलती थी, जिसकी वजह से इंडिया की फूड बास्केट के ऊपर बहुत नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता था और इसका इंपैक्ट ओवरऑल इकोनॉमी पे भी देखने को मिलता था, क्योंकि जैसे ही आपकी फूड बास्केट महंगी होती है तो उसके बाद इन्फ्लेशन इकोनॉमी में ग्रो करने लगती है और इसका असर बाकी सेक्टर्स पे भी देखने को मिलता है। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे ट्रेड momentum के बारे में। सबसे पहले आप प्रेजेंट सिनेरियो देखिए। अभी जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं काफ़ी वीक चल रही है, दुनिया भर में इन्फ्लेशन देखने को मिल रही है, टाइट मनी पॉलिसी चल रही है, साथ के साथ सप्लाई चेन डिसरप्टेड है और फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी देखने को मिल रही है आपको वेरियस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में। खासकर रिसेंटली आपके तीन बैंक आपके फॉल हुए हैं, that is Silicon Valley Bank, Signature Bank and First Republic Bank. इन तीनों के फेलियर के कारण ग्लोबल इकोनॉमी के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा है। अब इन सभी पॉइंट्स को एक एक करके हम समझते हैं। देखिए, आप सभी को पता है कि कोविड नाइन्टीन से दुनिया अभी उभर ही रही थी, उसके तुरंत ही बाद आपका आ गया ये यूक्रेन रशिया वॉर। अब यूक्रेन और रशिया वॉर की वजह से सप्लाई चेन डिसरप्ट हो जाती है। क्यों? क्योंकि रशिया से आप देखेंगे कि जैसे नेचुरल गैस का एक्सपोर्ट होता है, ऑयल का एक्सपोर्ट होता है, तो इसमें कमी आई क्योंकि इनके ऊपर सैंक्शन लग गया। अब इनके ऊपर सैंक्शन लगने की वजह से क्या हुआ कि दुनिया भर में जो तेल के दाम है वो बढ़ने लगे, जिसकी वजह से सभी इकॉनमीज में इन्फ्लेशन आ गया। मतलब यहाँ पर आपको पहली चीज़ तो समझ में आ गई कि यहाँ पर सप्लाई चेन डिस्टर्ब होगी क्योंकि रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा था, रशिया के ऊपर सैंक्शन लगा, इसकी वजह से। अब इसमें एक फ्रंट आपको समझ में आया एनर्जी फ्रंट, दूसरा फ्रंट आपको यूक्रेन से समझ में आएगा। अब आपको पता होगा कि यूक्रेन में आपके ग्रासलैंड्स पड़ते हैं जहां पर वीट प्रोडक्शन काफ़ी हाई रहती है। मतलब आप ये कह सकते हो कि वर्ल्ड के फूड बाउल्स में से एक ये भी है। अब अगर ऐसा है और यहाँ पर आपको बहुत से वीट या आप ये कह सकते हैं सीरियल की प्रोडक्शन देखने को मिलती है, तो पूरे वर्ल्ड ओवर इसकी सप्लाई की जाती होगी, यानी एक्सपोर्ट किया जाता होगा। अब ये भी तो डिसरप्ट हो गया वॉर के कारण, तो इसकी वजह से फूड में भी आपको इन्फ्लेशन देखने को मिला। मतलब ना केवल इसकी सप्लाई चेन डिसरप्ट हुई बल्कि इसमें इन्फ्लेशन भी देखने को मिला। तो आपकी ये दो पॉइंट तो आपको समझ में आ गए। अब हुआ ये कि जब इन्फ्लेशन आता है तो आप इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की कोशिश करते हो, और इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए सबसे सिंपल एक स्टेप रहता है कि आप मनी की सप्लाई को क्या कर दीजिए, कम कर दीजिए। इसके लिए फॉलो की जाती है टाइट मनी पॉलिसी। अब जब भी किसी इकॉनमी में टाइट मनी पॉलिसी को लाया जाता है, इसकी वजह से एक चीज़ होती है, that is उस इकॉनमी का श्रिंक होना स्टार्ट होता है। अब ऐसा क्यों? जैसे मान लीजिए एक बिजनेस है, इस बिजनेस ने एक्सपैंड करना था, लेकिन अभी इसको फंडिंग नहीं मिल पा रही है क्योंकि फंडिंग के लिए इसे बहुत ज़्यादा ब्याज देना पड़ रहा है। मान लीजिए मैंने अपने बैंक में एक लाख रुपए रखा हुआ है, अब इस एक लाख रुपए के ऊपर अगर मेरे को छः परसेंट का ब्याज मिल रहा है तो मैं कभी भी किसी कंपनी में निवेश नहीं करूंगा। बट अगर मुझे ये कंपनी इससे ज़्यादा पे करे तो डेफिनेटली मैं उस कंपनी में पैसा इन्वेस्ट कर दूंगा।
तो यहाँ पर कंपनीज को पैसा ज़्यादा पे करना पड़ेगा फंडिंग उठाने के लिए, जिसका रिस्क वो लेते नहीं है और इस वजह से आपकी इकॉनमी श्रिंक करने लगती है। और इसके पीछे एक और कारण भी आप कह सकते हैं, जैसे ही इन्फ्लेशन बढ़ता है तो जो वर्कर्स हैं वो वेजेस ज़्यादा मांगने लगते हैं। अब वेजेस ज़्यादा मांगने लगते हैं तो आपको अपनी इनपुट कॉस्ट, मान लीजिए आप कोई भी प्रोडक्ट बना रहे हैं उसमें इस कॉस्ट को ऐड करना पड़ेगा और इसकी वजह से जो प्रोडक्ट की कॉस्ट है वो इंक्रीज होती है। अब अगर प्रोडक्ट आपका महंगा होता है तो फर्दर लोग उसे कम खरीदेंगे, इससे इंडस्ट्रीज़ की सेल कम होगी और अगर इंडस्ट्रीज़ की सेल कम होगी तो प्रॉब्लम ये आएगी आपको कि आपकी इंडस्ट्री अपनी कॉस्ट कटिंग के लिए लोगों को नौकरी से निकालेगी, जिसकी वजह से आपकी इकॉनमी में अनएम्प्लॉयमेंट रेट इंक्रीज हो सकता है। तो यहाँ पर आपको समझना होगा कि भाई टाइट मनी पॉलिसी को अपनाने से ये प्रेजेंटली हमारे को प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। इसके साथ साथ जो डेवलपिंग कंट्रीज डेवलप्ड कंट्रीज के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है एफडीआई और एफआईआई के लिए, यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट, उसमें भी कमी आएगी। क्यों? क्योंकि जैसे मेरी कंट्री में अगर मेरे को छः परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिल रहा है, हाइपोथेटिकली कह रहा हूँ, तो मैं कभी भी दूसरी कंट्री में निवेश नहीं करूंगा। तो ये भी एक कारण है जिसकी वजह से जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं इनके ऊपर प्रेशर बढ़ता जाएगा। अभी हाल फिलहाल में एक सिनेरियो ये हुआ है कि Silicon Valley Bank, Signature Bank, First Republic Bank, ये तीनों ही फेल हुए हैं। अब इनके फेलियर की वजह से लोगों का बैंकिंग सिस्टम के ऊपर से भी भरोसा उठा है। अब फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का फेल होना एक तरह से इकोनॉमी के अंदर एक ट्रिगर क्रिएट करता है, जहां पर लोग बैंक्स के पास पैसा कम रखते हैं। अब अगर बैंक के पास पैसा कम होगा तो लेंडिंग ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। अब ये सभी सिनेरियो अगर आपको इकोनॉमी में देखने को मिल रहे हैं, जैसे महंगाई देखने को मिल रही है, लोगों की जॉब जा रही है, रिसेशन आ रहा है, तो इसकी वजह से जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो कम होंगी और ओवरऑल अभी यही देखने को मिल रहा है आपको पूरी सभी ग्लोबल इकोनॉमीज में। अब इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो इसका क्या इंपैक्ट पड़ रहा है इंडिया पे या ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो यहाँ पर इंडिया पर्सपेक्टिव से बात करें तो आपको ग्लोबली जो डिमांड है वो कम होती हुई दिखाई दे रही है। नॉट जस्ट ग्लोबली, आपको डोमेस्टिकली भी डिमांड कम होती हुई दिखाई दे रही है। अगर हम फोर्थ क्वार्टर की बात करें तो हमारा जो एक्सपोर्ट है यूरोपियन यूनियन और यूएस से, उससे श्रिंक किया है और इवन हमारा एक्सपोर्ट भी हमारा श्रिंक हुआ है। तो ये, ये दर्शाता है कि इकोनॉमी में अभी इकोनॉमिक एक्टिविटी में थोड़ी वीकनेस देखने को मिल रही है। इसके अलावा जैसे ही इन्फ्लेशन बढ़ता है, मान लीजिए कोई चीज़ सौ रुपये की थी, अब मेरी आमदनी उतनी ही है, अब ये चीज़ डेढ़ सौ रुपये की होगी, तो मैं कोशिश करूंगा कि इस गुड को या रिप्लेस कर सकूं, तो इससे कहीं ना कहीं मेरी परचेजिंग पावर कम हुई है। तो इन्फ्लेशन आने से परचेजिंग पावर कम होती है और साथ के साथ एफडीआई और एफआईआई कम होती है। इसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है आपके डेवलपिंग कंट्रीज पे, क्योंकि उनके पास ना तो इतनी पर्याप्त मॉनेटरी रिसोर्सेज होते हैं ना फिजिकल रिसोर्सेज होते हैं। ये सभी के लिए ये डिपेंडेंट होते हैं डेवलप्ड कंट्रीज के ऊपर। तो यहाँ पर ये इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कम होने की वजह से आपको स्लो डाउन देखने को मिलेगा डेवलपिंग कंट्रीज में भी।
तो ये पूरा अभी सिनेरियो चल रहा है आपकी ग्लोबल इकॉनमी का। तो अगर आपसे कोई पूछ ले किसी भी एग्जाम में या आपके प्रीलिम्स में, तो आप इसको यहाँ से एड्रेस कर सकेंगे क्वेश्चन को। I hope आपको ये आर्टिकल समझ में आया हो। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे पीपीआई के बारे में, और यहाँ पे एक आ गया कि इन्हें भी इंश्योरेंस कवरेज के नेटवर्क के अंडर लाना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट है इस पीपीआई की फुल फॉर्म। आपको ये समझना होगा, जैसे आपने पेटीएम यूज़ किया है, गूगल पे वगैरह यूज़ किया है, चलो गूगल पे तो नहीं, फ़ोन पे। अब इससे आप कई सारे गुड्स और सर्विसेज खरीद सकते हैं, आप वेरियस फाइनेंशियल सर्विसेज का इस्तेमाल कर सकते हैं, रेमिटेंसेज जैसे एक जगह से दूसरी जगह पैसा भेजना हो, इसके लिए इसका इस्तेमाल हो सकता है। और ये जो आपके पेमेंट सिस्टम है, कोई भी इशू कर सकता है, बैंक भी और नॉन बैंक भी। जैसे पेटीएम आपका कोई बैंक नहीं है, ऑल्दो आप ये कह सकते हो कि स्मॉल बैंक है, चलो ठीक है, बट फ़ोन पे, गूगल पे ये उस कैटेगरी में फॉल नहीं करते हैं। तो यहाँ पर किसी कस्टमर का अगर पैसा पड़ा है, जैसे मान लीजिए पेटीएम है, ये एक तरह का आपका ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसमें लोग पैसा भी डिपॉजिट कर रहे हैं। अब अगर इन वॉलेट्स में आपका पैसा पड़ा है और कुछ कल को गलत हो जाता है, मतलब आपका सारा पैसा साफ है यहाँ से, तो यहाँ पर यह कहा जाता है कि जो आपका deposit insurance and credit guarantee scheme है, जिसके तहत जो भी आपके शेड्यूल बैंक्स हैं, इनके अंदर जो भी लोगों का पैसा पड़ा है इसे इंश्योर किया जाता है, चाहे करंट अकाउंट में पड़ा हो, चाहे आपके किसी भी तरह के अकाउंट में हो, फिक्स डिपॉजिट में हो, इन सभी को आप क्या कर रहे हैं, इंश्योर कर रहे हैं अप टू फाइव लाख। मतलब मान लीजिए आपके खाते में दस लाख पड़े हैं तो दस लाख नहीं मिलेंगे, अगर कुछ गलत होता है तो उस केस में आपको पाँच लाख रुपए तक गवर्नमेंट पे कर देगी। तो पाँच लाख तक की इंश्योरेंस है यहाँ पे। तो आपको समझना होगा कि ये जो इंश्योरेंस है यही हम एक्सटेंड करना चाहते हैं इन प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स को, ताकि आने वाले समय में जब इनका इस्तेमाल और ज़्यादा बढ़ जाएगा तो हम कस्टमर्स को एक सेफ्टी नेट प्रोवाइड कर सकें कि कुछ भी गलत होता है तो उनका पैसा सेफ है। इससे एक तरह का ट्रस्ट इंक्रीज होता है किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में लोगों का। वैसे इसके बारे में हमने पहले भी एक बार बात की थी, बट यहाँ पर स्पेसिफिकली बात की गई है सर्विस सेक्टर की, जो कि तेरह सालों में सेकंड फास्टेस्ट पेस पे आपका ग्रो कर रहा है। अभी फिलहाल के लिए इसका स्कोर रहा है सिक्सटी वन पॉइंट टू, जिसकी वजह से आपको देखने को मिल रहा है कि बहुत सारी जॉब क्रिएशन देखने को मिलेगी। ओवरसीज़ में आपको देखने को मिलेगा कि जो डिमांड है सॉफ्टवेयर की और आपकी सर्विसेज की वो इंक्रीज होगी। एक फेवरेबल डिमांड कंडीशन जनरेट होगी इससे, जिससे इकॉनमी अच्छे से ग्रो हो सकती है। बट इसमें हमारे सामने कुछ चैलेंजेस है। सर्विसेज की कॉस्ट इंक्रीज हो रही है क्योंकि इनपुट कॉस्ट इंक्रीज हो रही है, खासकर इसमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इंक्रीज हो रही है क्योंकि ऑयल आपका महंगा होता जा रहा है। अब जब भी कोई सर्विसेज महंगी होती है तो इससे लोगों की परचेजिंग पावर डिक्रीज होगी, और अगर परचेजिंग पावर डिक्रीज होगी तो इससे अफोर्डेबिलिटी नहीं रहेगी उस सर्विसेज की, तो यहाँ पर नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिल सकता है इससे इकॉनमी के ऊपर। इसके अलावा एक चैलेंज हमारे सामने ये भी है कि आने वाले समय में इन्फ्लेशन फिर से बढ़ सकता है, क्योंकि एक बार फिर से सऊदी ने यह कहा है कि वो अपनी ऑयल की प्रोडक्शन को कम करेगा। अब अगर इन्फ्लेशन बढ़ता है तो इससे इकॉनमी के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, जो इकोनॉमिक इन्वायरमेंट है वो इतने फेवरेबल नहीं रहते हैं।
इस आर्टिकल में हम बात करेंगे कि अभी एक रिपोर्ट पब्लिश की गई थी Google, Bain company and T mask के द्वारा। अब यहाँ पर इन्होंने कहा कि भाई इंडिया की जो आपकी Internet economy है that will be around 1 trillion by 2030। अब इसमें जो भी आपकी ई कॉमर्स फर्म है जो बिजनेस टू कस्टमर डील करती हैं, इनके ग्रोथ के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे। खासकर टीयर 2 सिटीज़ में इनकी पेनिट्रेशन इंक्रीज होगी, जिसकी वजह से इंडिया की Internet economy बूस्ट करेगी। साथ के साथ यहाँ पर आपको ये भी याद रखना है कि टीयर 1 सिटी में भी अराउंड 13% की आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो इस आर्टिकल में आपको इतना ही याद रखना था, although not so important because एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये रिपोर्ट पब्लिश हुई है, तो इस वजह से आप हो सकता है कि इसे एज एन पॉइंटर यूज कर सके मेंस में। तो आइए अब बात करते हैं अगले आर्टिकल की। इस आर्टिकल में हम बात करेंगे इन्फ्लेशन के बारे में। सबसे पहले हम इन्फ्लेशन को समझते हैं। देखिए, इन्फ्लेशन का मतलब होता है जब आप किसी कमोडिटी के जनरल प्राइस में कोई इंक्रीज देख रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने आज एक आईफोन लिया, इस आईफोन की कीमत थी 1 लाख रुपए। अब अगले साल आपने सेम ही आईफोन को देखा, मतलब फिर से परचेज करने गए और इसकी कीमत हो गई 1,10,000, मतलब कोई अपग्रेड वगैरह कुछ नहीं किया गया है, सेम प्रोडक्ट है, बट 10,000 यहाँ पर इसकी कॉस्ट इंक्रीज हो गई है। अब ये जो कीमत थी मान लीजिए 2022 में थी और ये कीमत है 2023 में, तो ये जो 10,000 का इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है आपको over a period of time, that is known as inflation. अगर बात की जाए एक इकॉनमी में थोड़ी बहुत इन्फ्लेशन ज़रूरी रहती है, तो इस वजह से भारत के अंदर भी हमने 4% प्लस माइनस 2% की विंडो रखी है इन्फ्लेशन के लिए, ताकि इकॉनमी ठीक-ठाक रेट पे ग्रो करे। Because आप रिसोर्सेज की जब तक आपकी कीमत नहीं बढ़ेगी तब तक इकॉनमी में ग्रोथ नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आज 1 किलो आलू आपके 10 रुपए के मिल रहे हैं तो अगले साल ये 12 के हो जाएंगे, तो इसमें कोई परेशानी नहीं है। इतना तो इन्फ्लेशन इकॉनमी को मूव करने के लिए ज़रूरी है, क्योंकि इससे रिसोर्सेज की वैल्यू बढ़ती है और जो प्रोडक्शन कर रहे होते हैं उनको एक इंसेंटिव मिलता है। बट जब आपकी इन्फ्लेशन अनकंट्रोल हो जाए तो उस समय ये इकॉनमी के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट डालते हैं। क्यों ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब आप इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने जाते हैं तो आपके जो सेंट्रल बैंक है, जैसे इंडिया में आरबीआई, ये आपका टाइट मनी पॉलिसी अपनाएगा। अब टाइट मनी पॉलिसी में क्या होता है कि जो आपकी लोन दरें हैं वो इंक्रीज हो जाती है। अब अगर लोन की कॉस्ट इंक्रीज होती है तो इकोनॉमिक एक्टिविटी के ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। एग्जाम्पल देता हूं मैं इसका, जैसे मान लीजिए मैंने होम लोन लेना था, बट आज की डेट में 10% के ऊपर आपका होम लोन मिल रहा है, तो डेफिनेटली आज की डेट में मैं होम लोन के लिए परस्यू नहीं करूंगा। ये कार लोन बहुत ज़्यादा महंगा होगा तो मैं उसको परस्यू नहीं करूंगा। तो भारत में अभी ये कहा जा रहा है कि ओवरऑल जो आपका इन्फ्लेशन है वो मॉडरेट रहने वाला है। अब दो तीन चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पर ध्यान देनी है कि मिल्क, राइस एंड पल्सेस, इनमें आपके जो इन्फ्लेशन है वो इंक्रीज हो सकती है। अब मिल्क के अंदर आपको लगभग 11% की इन्फ्लेशन देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर आपको लंपी स्किन डिजीज देखने को मिल रही है बफेलो काउ के अंदर। इसके अलावा यहाँ पर हीट वेव का भी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है इनकी मिल्क प्रोडक्शन के ऊपर। तो इन दोनों कारणों से मिल्क की प्रोडक्शन कम हुई है और ये कारण बनेगा जिसकी वजह से मिल्क का इन्फ्लेशन इंक्रीज होगा।
दूसरी चीज राइस एंड वीट, जैसे कि वीट की प्रोडक्शन में आपने हाल फिलहाल में देखा होगा कि अनसीजनल रेन के कारण काफ़ी क्रॉप को डैमेज पहुंचा है। अभी राइस की कल्टीवेशन के टाइम पे भी ये सेम चल रहा है, तो इसमें भी आने वाले समय में इन्फ्लेशन रहेगी। उसके अलावा पल्सेज में तूर, उर्द और मूंग की दालों में आपको इन्फ्लेशन देखने को मिल सकती है। ये डाटा आपका पब्लिश कौन करता है? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, जो रिलीज करता है आपका कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, जहां पर हम ये देखते हैं कि कंज्यूमर लेवल पे क्या इन्फ्लेशन का रेट चल रहा है। इस आर्टिकल में बात की गई कि पास्ट एक साल में भारत के अंदर इन्फ्लेशन ज़्यादा क्यों रही है, इसके बारे में एक एनुअल रिपोर्ट पब्लिश की है आरबीआई ने। तो यहाँ आरबीआई कहता है कि इन्फ्लेशन हाई होने के पीछे कुछ रीजंस हैं, जैसे फूड और फ्यूल में इन्फ्लेशन इंक्रीज होने के कारण है रशिया यूक्रेन वॉर। देखिए रशिया की बात की जाए तो यहाँ पर ये नेचुरल गैस प्रोवाइड करता है, ऑयल प्रोवाइड करता है, तो जिसकी सप्लाई थोड़ी कम हो गई है वेस्टर्न सैंक्शन की वजह से, तो यहाँ पर फ्यूल के प्राइसेस इंक्रीज हो गए। अगर यूक्रेन की बात की जाए तो यूक्रेन ऑयल सीड्स भी प्रोवाइड करता है और इसके अलावा वीट की प्रोडक्शन के लिए भी ये एरिया काफ़ी नोन है। तो यहाँ पर इस वॉर के कारण नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा वर्ल्ड में फूड एंड फ्यूल की सप्लाई पे, जिसके कारण आपको फूड एंड फ्यूल में इन्फ्लेशन देखने को मिली। अब रिसेंटली हीट वेव की वजह से भी आपकी फूड की प्रोडक्शन लेवल कम होगी, तो सप्लाई अपने आप कम हो जाएगी। अब सप्लाई कम होगी तो इस वजह से भी प्रॉब्लम रहेगी आपके फूड की इन्फ्लेशन की। अब तीसरा पॉइंट ये है कि फर्टिलाइजर की कॉस्ट इंक्रीज हो चुकी है। अब फर्टिलाइजर की कॉस्ट क्यों इंक्रीज हुई है? क्योंकि ये जनरली आपके नेचुरल गैस से बनता है। अब नेचुरल गैस की कॉस्ट इंक्रीज हुई है तो फर्टिलाइजर की भी कॉस्ट इंक्रीज होगी। अब अगर फर्टिलाइजर की कॉस्ट इंक्रीज हुई है तो आप ये कह सकते हैं कि फार्म की इनपुट कॉस्ट इंक्रीज होगी, मतलब, मतलब जो भी मैंने क्रॉप उगानी थी उसके लिए इनपुट अब ज़्यादा लगेगी और इसकी वजह से भी इन्फ्लेशन देखने को मिली है आपको फूड के अंदर। अगर रिटेल इन्फ्लेशन की बात करें तो रशिया यूक्रेन वॉर और कोविड नाइन्टीन की वजह से सप्लाई चेन आपकी डिसरप्टेड रही, इसके कारण आपकी रिटेल इन्फ्लेशन रही। साथ ही साथ इंडिया की जो करेंसी है विद रिस्पेक्ट टू डॉलर वो काफ़ी डेप्रिशिएट हुई। अब डेप्रिशिएट होने के पीछे कारण ये था कि रिसेंट टाइम में भारत का एक्सपोर्ट तो कम है बट इंपोर्ट उतना ही रहा, तो ये एक मेजर कारण बना जिसकी वजह से इंडिया की करेंसी डेप्रिशिएट हुई। अब देखिए हमें तेल तो खरीदना ही है, अब तेल खरीदने के लिए हमें पेमेंट करनी पड़ती है डॉलर में। अगर हम डॉलर में पेमेंट करेंगे तो डॉलर की डिमांड ज़्यादा रहेगी, अगर डॉलर की डिमांड ज़्यादा रहेगी तो इंडियन करेंसी उसके रिस्पेक्ट में, क्योंकि इंडियन करेंसी की डिमांड ज़्यादा नहीं है तो इस वजह से डेप्रिशिएट करेगी और डेप्रिशिएट होने की वजह से आप देखेंगे कि रिटेल इन्फ्लेशन इंडिया में इंक्रीज होगा क्योंकि इंपोर्ट महंगा हो जाएगा। इसके अलावा ग्लोबल कमोडिटी के प्राइस भी इंक्रीज हुए हैं कोविड नाइन्टीन के बाद जब से फैक्ट्रीज रीस्टार्ट हुई हैं, प्लस रशिया यूक्रेन वॉर का भी इसके ऊपर इंपैक्ट देखने को मिला है। तो ये कुछ कारण बताए गए हैं इस बार की एनुअल रिपोर्ट में आरबीआई द्वारा कि लास्ट एक साल में आपकी इन्फ्लेशन ज़्यादा क्यों रही। रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एमएसपीज इंक्रीज कर दिया आपके खरीफ क्रॉप्स के लिए।
सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए खरीफ क्रॉप्स होती क्या है। देखिए, खरीफ क्रॉप वो है जो आपकी बरसातों के मौसम में उगाई जाती है, यानी कि जून में इसे बोया जाता है और इसे हार्वेस्ट किया जाता है सितंबर अक्टूबर के आसपास। अब इसमें आपकी मेजर जो क्रॉप्स आती है जैसे राइस आ गई, मेज आ गया, ज्वार, बाजरा, तूर, मूंग, कॉटन, जूट, सोयाबीन, ग्राउंडनट, ये सभी क्रॉप्स आ जाती हैं। अब यहाँ पर गवर्नमेंट ने इन सभी के लिए अभी एमएसपीज को रिवाइज किया है। तो यहाँ पर हमें यह भी समझना होगा कि एमएसपीज होते क्या हैं। मान लीजिए एक क्रॉप है, जैसे राइस की मान लेते हैं या पैडी या आप राइस जो भी बोलना चाहें इसे। अब राइस की बम्पर प्रोडक्शन होगी, बहुत ज़्यादा आपकी प्रोडक्शन होगी, तो उस केस में तो राइस की सप्लाई जो है ज़्यादा हो गई और डिमांड उतनी ही रही, तो राइस के प्राइस तो फॉल कर जाएंगे। तो गवर्नमेंट यहां पर यह कहते हैं कि ठीक है, आप घबराइए मत, अगर आपकी कोई क्रॉप नहीं खरीदेगा तो मिनिमम इतने रुपए पे हम खरीद लेंगे, अगर आपको इससे ज़्यादा कहीं मिल रहे हो तो आप वहां पर बेच सकते हैं। अब इसे रिकमेंड कौन करता है? इसे रिकमेंड करता है आपका commission for agriculture cost and price, जो कि एक अटैच्ड ऑफिस है मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंडर। इसे डिक्लेयर किया जाता है cabinet committee on economic affair के द्वारा। इसके बारे में UPSC ने पहले भी आपसे क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो आप याद रखना। अभी रिसेंटली एमएसपीज किस किस के इंक्रीज किए गए हैं? आपके पैडी और मेजर जो आपके पल्सेस हैं जैसे मूंग, तूर एंड अरहर के। अब एमएसपीज को कैलकुलेट करते हुए आप एक चीज याद रखना है, यहां पर यह ध्यान में रखा जाता है कि इनपुट कॉस्ट कैसे फार्मर की इंक्रीज हो रही है, उसके अकॉर्डिंगली इसका भी दाम इंक्रीज होता है। तो यहां पर ऑल्दो फार्मर डिमांड कर रहे हैं कि और ज्यादा एमएसपीज को आप इंक्रीज कीजिए, जितना आपने किया है वो पर्याप्त नहीं है। Next article is about UPI transaction के ऊपर अभी लिमिट्स लगा दी गई हैं। देखिए, आप सभी को पता होगा यूपीआई से रिलेटेड फ्रॉड्स आज की डेट में बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुके हैं, क्योंकि यूपीआई से लगभग 14 लाख करोड़ की आपकी पेमेंट होती है। अब गवर्नमेंट ने इस डाटा को ऑब्जर्व किया, खासकर आपके एनपीसीआई ने। इसने कहा कि ज़्यादातर जो ट्रांजैक्शन होती है ना पीपल टू पीपल, इसमें आप देखते हैं कि 500 या 1000 रुपए वाली ट्रांजैक्शन ज़्यादा है एज कंपेयर टू बहुत ज़्यादा बड़ी ट्रांजैक्शन के। मतलब लाखों रुपए लोग इधर से उधर नहीं भेज रहे हैं और दिन में लोग बहुत कम ट्रांजैक्शन करते हैं, मतलब आप ये लगा लीजिए 20 से 25 ट्रांजैक्शन होती है। तो इस वजह से यहां पर इन फाइनेंशियल फ्रॉड्स को रोकने के लिए हम एक सीलिंग लगाने की कोशिश करें। अब ये जो सीलिंग्स हैं ये ऑलरेडी जो एनपीसीआई की आपकी सीलिंग्स वगैरह चल रही थी उससे अलग है। अब इसमें ये कहा जा रहा है कि एट प्रेजेंट हमारे पास 20 ट्रांजैक्शन करने की छूट है और 1 लाख रुपए तक हम ट्रांसफर कर सकते हैं एक सिंगल डे में। अब चाहे वो आप एक पेमेंट से करें, चाहे थ्रू आउट the day आप 5,000, 10,000, 25,000 करके ऐसे कर रहे हो, तो यहाँ पर यह आपको कहा गया कि आप 1 लाख रुपए तक ट्रांजिट कर सकते हो। अब यहाँ पर कैपिटल, इंश्योरेंस और रेमिटेंसेस के लिए लिमिट अलग की गई है। कहते हैं कि 2 लाख रुपए तक की लिमिट है, क्योंकि यहाँ पर लोगों को ज़्यादा ट्रांजिट करना पड़ता है। इसके बाद तीसरी लिमिट लगाई गई है आईपीओज के लिए, रिटेल डायरेक्ट्स के लिए या application supported by blocked amount, मतलब जो आईपीओ वगैरह के टाइम पे जो अमाउंट आपकी ब्लॉक होती है उसके लिए अगर किसी ने ट्रांजैक्शन करनी हो तो वहां पर 5 लाख तक की ट्रांजैक्शन हो सकती है। इन लिमिट्स को लगाने के पीछे कारण ये बताया जा रहा है, मान लीजिए एक पर्सन है, जैसे मान लीजिए राजू है, राजू के खाते में 50 लाख रुपए थे।
अब किसी ने राजू का फ़ोन हैक कर लिया, चाहे फ़ोन के थ्रू या किसी भी तरह से। अब इसका फ़ोन हैक होते ही किसी ने इसके पूरे अकाउंट को साफ कर दिया यूपीआई के थ्रू। तो यहाँ पर एक्चुअल में हम इस तरह के फ्रॉड्स को रोकना चाहते हैं ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा हम जोड़ सकें यूपीआई पेमेंट से। अगर बात की जाए एनपीसीआई की, ये आपकी एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन है जो रिटेल और सेटलमेंट सिस्टम से डील करती है। इसे बनाया गया payment and settlement system act 2007 के अंडर। ये आरबीआई और इंडियन बैंक्स एसोसिएशन ने मिलकर बनाई थी। ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि कंपनी एक्ट 1956 के अंडर रजिस्टर्ड है। अब इस एक्ट को बदल दिया गया था 2013 में, तो उसके सेक्शन 8 के अंडर ये आपकी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर्ड है। अब जल्दी से आप मुझे बताइए एनपीसीआई की फुल फॉर्म क्या है। आपको दो तीन ऑप्शन दे देता हूं, आप बताना है इसमें से क्या है। National payment corporation of India, national payment committee of India, national payment corporates of India. आप इन तीनों में से ही बता दीजिए क्या इसका सही आंसर रहेगा। अब यहाँ एक और चीज़ याद रखना कि एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था आज के ही Thehindu में। यहाँ पर यह बताया जा रहा था कि इंडिया का जो रुपे कार्ड है, जो कि इसी एनपीसीआई ने ही बनाया है आपका। पहले क्या होता था कि भारत के अंदर ना हम फॉरेन कंट्रीज के कार्ड्स को इस्तेमाल करते थे, जैसे आपने वीज़ा कार्ड, मास्टर कार्ड के बारे में सुना होगा, तो हमने उसको इंडिजिनस कार्ड से रिप्लेस किया था रुपे कार्ड, क्योंकि उनके चार्जेस बहुत ज़्यादा थे। अब हम चाहते हैं कि ये इंटरनेशनल मार्केट में भी यूज़ हो सके, तो इसी वजह से अब रुपे कार्ड में हम प्रीपेड फॉरेन करेंसी कार्ड को भी देख पाएंगे। मतलब अगर आप मान लीजिए यूएस से घूमने जा रहे हैं तो अब आप डॉलर की पेमेंट किससे कर सकते हैं, इस कार्ड से कर सकते हैं। तो रुपे कार्ड से अब ये भी हो पाएगा। तो इससे इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस आपके रुपे कार्ड की इंक्रीज होगी और यहाँ पर हमारे पास एक मौका है कि हम और कंट्रीज में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करके इसके थ्रू कुछ मनी अर्न कर सकें। Next article is about government to clarify about TCS. TCS का मतलब टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स। अब इसे समझाने के लिए मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए आप एक गाड़ी लेने गए हैं बीएमडब्ल्यू, जिसकी कीमत है लगभग 70 लाख रुपए। अब यहाँ पर जब आप ये गाड़ी खरीदने गए हैं तो ये गाड़ी के जो शोरूम वाले होंगे आपसे लगभग 1% रुपए एक्स्ट्रा चार्ज करेंगे, that is tax collected at source. क्यों? क्योंकि जब भी कोई इंसान बहुत ज़्यादा इनकम वाली चीज़ों को खरीदता है या यूज़ करता है तो गवर्नमेंट ये कहती है कि भाई आपके पास ये पैसा आया कैसे, आप इसका ब्यौरा अपने इनकम की डिटेल में दीजिए, उसके बेसिस पे अगर आपका ये पैसा आपको वापस देना होगा हम दे देंगे, बट आप यहाँ पर पहले जमा करा दीजिए। मतलब इन अप फ्रंट आपसे कुछ पैसा ले लिया 1% 2%, और गवर्नमेंट यहाँ पे ये कहती है कि भाई ठीक है, जैसे ही आप, ये मैंने एग्जांपल दिया है 1% का, यहाँ पर गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली इसे रिवाइज करके 5 से 20% कर दी है, बट समझिए आप यहाँ पे ये कह रहे हैं कि भाई 1% मैं कलेक्ट करूंगा सिर्फ उन हाई इनकम लोगों से कि भी जो हाई एंड वैल्यू के जो प्रोडक्ट्स हैं या सर्विसेज हैं उनको यूज़ कर रहे हैं, ताकि मुझे ये पता रहे कि भाई ये पर्सन अपना टाइमली इनकम टैक्स पे कर रहा है या नहीं।
अब यहाँ ये सभी तरह की जो गुड्स एंड सर्विसेज जो कि लग्जरी आइटम में आते हैं उनके ऊपर एप्लीकेबल है। जैसे फॉरेन ट्रिप्स, जैसे आप मान लीजिए यूरोप ट्रिप के लिए जाना चाहते हैं तो यूरोप ट्रिप के लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको उसके ऊपर बीस परसेंट टी सी एस देना होगा। साथ के साथ जैसे लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम है, अब इसे मैं इस तरह से समझाना चाहूँगा। मान लीजिए एक पर्सन है राजू, अब आपको पता होगा हेरा फेरी अगर आपने देखी है तो राजू की माँ बीमार है, वो कोलकाता में कहीं पर लोकेटेड है, बट मान लीजिए कोलकाता में ना लोकेटेड होके यूरोप में कहीं अच्छी हॉस्पिटल में है। अब यहाँ क्या होगा कि भाई मान लीजिए राजू इनको हर साल कुछ पैसे भेजता है, तो इसे कहा जाता है लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम। मतलब आप पढ़ने गए हैं या आप किसी के इलाज करवाने गए हैं विदेश में, तो यहाँ पर ढाई लाख रुपए एक साल का कोई पर्सन आपका रिश्तेदार आपको पे कर सकता है, सिर्फ रिश्तेदार, कोई और नहीं। इसके अलावा ओवरसीज जो क्रेडिट कार्ड की स्पेंडिंग होती थी इसके ऊपर भी आपका अभी पाँच परसेंट से टैक्स इंक्रीज करके बीस परसेंट कर दिया गया। ऑल्दो इसके अंदर बहुत सी कंफ्यूजन चल रही है लोगों में, तो गवर्नमेंट यहाँ पे ये कह रही है कि आने वाले समय में हम इस कंफ्यूजन को दूर करेंगे, जो भी आपके क्वेश्चन होंगे उसके ऊपर क्लैरिफिकेशन लेके हम जल्द ही आएंगे।
इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।